वैसे बॉलीवुड में टैंट्रम शो करना या बॉलीवुड में टैंट्रम दिखाना कोई नई बात नहीं होती है यानि कि हीरो हीरो इनके कई नखरों के खिसे आपने पढ़े और सुने होंगे लेकिन अब ये बॉलीवुड के अलामा भोजपुरी इंडस्ट्री में भी बदस्तूर सर्वाइव कर रहा है जी हाँ आज कल भोजपुरी की कई ऐसी एक्ट्रिसेस हैं जिन्हें नखरों की सहजादी या टैंट्रम क्वीन कहा जाता है आए जानते हैं भोजपुरी सिनिमा में वो कौन सी एक्ट्रिस हैं जो नखरे दिखाने में माहिर हैं तो पहला नाम है आमरपाली दुबे जी हाँ आमरपाली दुबे के साथ जो भी नया प्रोड्यूसर डिरेक्टर एक्टर काम करता है उसको आमरपाली दुबे पूरी तरह से अपना टैंट्रम दिखाती हैं जी हाँ आमरपाली के मुताबिक ही कॉस्ट्यूम होना चाहिए आमरपाली के मुताबिक ही डान्स टैप होना चाहिए और आमरपाली के मुताबिक ही शुटिंग शुडिूल होना चाहिए वैसे कहा जाता है कि ये सारे टैंट्रम वो बड़े प्रोड्यूसरों और डिरेक्टरों के साथ नहीं शो करती बट अगर कोई नया प्रोड्यूसर और डिरेक्टर और अक्टर उनके साथ काम कर रहा है तो भाई आप समझ लीजिए वैसे इसके बाद दूसरा नमबर अक्षरा सिंग का आता है जी हाँ ये आमरपाली की बेस्ट बड़ी है तो असर तो कुछ होगा ही और वैसे भी भोचपुरी में आजकल अक्षरा सिंग की डिमांड है और जिसकी डिमांड है उसके नखरे तो होंगे ही तो आपको बता दे कि अक्षरा सिंग के भी ऐसे ही नखरे है हाल ही में अक्षरा सिंग ने रितेश कुमार पांडे के साथ एक फिल्म साइन की थी राजाराज कुमार कहा जाता है कि उस फिल्म के सेट पर अक्षरा सिंग के नखरे इतने जादा थे कि उस film के producer और director काफी परिसान हो गए थे। हाँ लेकिन इस film को लेकर एक बात और सामने आई है, फिल्म की shooting रोक दी गई है। इस film की shooting इसले रोकी गई है कि producer द्वारा अक्षरा सिंग को अभी इस film के पूरे पैसे नहीं दीए गया है। इसलिए अक्षरा सिंग को पूरे पैसे न दिये जाने के कारण अक्षरा सिंग ने इस फिल्म की शूटिंग अभी रूप दी है वैसे हम ये नहीं कहते कि नकरे गलत हैं जब ये एक्ट्रेस इतनी काम्याब है इतनी फैन फॉलोईंग इन्हें फॉलो करती है इनके नाम से फिल्में चलती हैं तो भाई थोड़ा बहुत टैंट्रम तो बनता ही है बहुत पूरी जगत की हट और मसालेदार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिए